दोस्तों आप सब भली भाती जानते हैं कि exam से ठीक पहले students को बहुत परिशानी होती है चाहे कितना भी होशिया student क्यों न हो लेकिन उसे भी exam से ठीक पहले दिक्कत तो जरूर होती है और इसलिए देखा गया है कि class का topper student भी paper की एक रात पहले ठीक से सो नहीं पाता बहुत सारे students तो ऐसे भी होते हैं जो इस pressure को जेल नहीं पाते और कई बार suicide भी कर लेते हैं हमारे देश में अकसर ऐसे ममले देखने को मिलते रहते हैं इसलिए हमने सोचा क्यों आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे तरीके बता दिये जाएं इन टॉपर स्टूडेंट्स में कई स्टूडेंट्स ऐसे भी थे जो एक्जाम से ठीक एक दिन पहले क्रिकेट खेल रहे थे और उन्हें कोई टेंशन भी नहीं थी अब आप सोच रहे होंगे कि भला ऐसा कौन कर सकता है मगर दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि हमने जिन टॉपर स्टूडेंट्स से बात की उनमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स पेपर से ठीक पहले वाली रात को आराम से सो रहे थे और उन्हें कोई टेंशन भी नहीं थी लेकिन अगर आपके एक्जाम्स नहीं चल रहे हैं और एक्जाम होने में अभी बहुत समय बाकि है। तो हम आपको बता दें कि कभी भी एक्जाम के समय ज्यादा पढ़ाई करने पर फोकस नहीं करना चाहिए। बलकि एक्जाम से महीनों पहले रोज रोज थोड़ा थोड़ा करके पढ़ाई करनी चाहिए। कई बार ऐसे होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि अभी तो पूरा साल भाकी है और अभी से पढ़ाई करके करेंगे भी क्या। और इसी चक्कर में वो लोग साल भर मस्ती करते रहते हैं और जब एक्जाम का टाइम आता है तो उनके उपर पढ़ाई का बहुत प्रेशर हो जाता है और कई बार इस प्रेशर को वो लोग जेल नहीं पातें इसलिए आपको ये गलती बिलकुल भी नहीं करनी है अपना एक श साल भर पहले से पढ़ाई करते हैं तो पेपर के टाइम पर रिविजिन करने में भी आपको काफी मज़ा आएगा आपको लगेगा कि आपको तो सब कुछ आता है और ऐसे में आपके उपर पेपर का बिलकुल भी प्रेशर नहीं होगा और आप एक्जाम में बहुत अच्छ मतलब सारा सिलिबस खत्म कर देंगे और आपके उपर कोई प्रेशर भी नहीं होगा दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि हम आपको बस लेक्चर दे रहे हैं तो आप बिलकुल गलत हैं क्योंकि हमारी रिसर्च में हमने कई बड़े-बड़े टॉपर स्टूडेंट से बात आते हैं कि जैसे ही उनकी क्लास का पहला दिन शुरू होता था वो उसी दिन से थोड़ी थोड़ी पढ़ाई करना शुरू कर देते थे और बाकी टाइम में खूब क्रिकेट भी खेलते थे और इस तरह पूरे एक साल बात जब उनके एक्जाम आते थे तो उनका लगभग सा पहले उनकी क्लास के लगभग सारे बच्चे बहुत टेंशन में होते थे और नोटबुक लेकर रटा मार रहे होते थे लेकिन वो आराम से बैठ कर गाना सुन रहे होते थे क्यूंकि उन्होंने पूरे साल में लगभग पूरी तयारी कर ली होती थी दोस्तों अब बात करते हैं उन लोगों की जिन्होंने साल भर ज्यादा पढ़ाई नहीं की होती है और एक्जाम के टाइम में उन्हें पूरा सिलेबस पढ़ना होता है और दरसल होते तो कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने साल भर काफी अच्छी पढ़ाई की है लेकिन उन्हें समझ नहीं आता क एक्जाम के टाइम पर पढ़ाई कैसे करें और कुछ समय के अंदर पूरे सिलेबस को कैसे रिवाइस किया जाए दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने दिमाग से टेंशन को दूर करना है क्यूंकि जो होना है वो होकर रहेगा एक दो दिन पढ़ाई करके आप ज्यादा कु सब्सक्राइब करने की कोशिश कीजिए और दोस्तों ये बात हम नहीं बलकी बड़े बड़े साइन्टिस्ट कहते हैं कि लिख लिख कर किसी भी चीज़ को बहुत जल्दी याद किया जा सकता है जब एक बार आप किसी चीज़ को अपने हाथों से कौपी पर लिखते हैं त जब आप किसी चीज को बार बार बोलने हैं तो दिमाग उस चीज को याद कर लेता है। और इसलिए बहुत सारे टॉपर स्टूडेंट एक्जाम के समय तेज तेज आवाज में बोलकर स्टडी करते हैं। कोई भी नई चीज सीखने के बजाए उन चीजों पर ज्यादया फोकस करें जो आपने पहले से पढ़ी हुई हैं। दोस्तों आपने देखा ही होगा कि कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो एक्जाम से ठीक दो दिन पहले 10 तरह की किताबे पढ़कर खत्म कर देते हैं। और जब एक्जाम में लिखने की बारी आती है तो उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता। इसलिए एक्जाम के समय क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी मायने रखती है। एक्जाम के समय जब कुछ पढ़ने का कोई मतलब भी नहीं। हाँ अगर आपकी आदाश बहुत अच्ची है या आपको लगता है कि आप कर सकते हैं तो आप पूरा सिलेबस पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आपको पूरा सिलेबस पढ़ने में दिक्कत हो रही है तो आपको इंपोर्टन टॉपिक्स पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। क्योंकि इंपोर्टन टॉपिक्स आपको परीक्षा में ज्यादा नंबर दिला सकते हैं। जो भी पढ़ाई करें उसे पूरा मन लगाकर करें। ताकि अगर वो क्वेश्चन पेपर में आता भी है तो आप उसे बिल्कुल अच्छे तरीके से लिख सकें। दोस्तों ऐसी कुछ चीजे भी होती हैं जिनें एक्जाम टाइम पर फॉलो करना बहुत जरूरी होता है वारना सारी की सारी पढ़ाई धरी रह जाती है अपनी हेल्थ पर ध्यान देना। दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि exam के time बहुत सारी students दिन रात एक करने की कोशिश करते हैं और इसी चक्कर में वो बिमार हो जाते हैं और फिर आगे क्या होता है ये तो बताने की जरूरत नहीं है इसी लिए दोस्तों exam के time हमेशा अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए और healthy खाना खाना चाहिए क्योंकि कई बार होता है कि student paper देने शहर से बाहर जाते हैं और paper से ठीक पहले junk food जैसे चाय समोसे कचोड़ी खा लेते हैं और फिर paper के time पर नीन सताने लगती है इसी लिए paper के time पर अपनी सेहत का पूरा खयाल रखें exam के time एकांत में पढ़ाई करना दोस्तो कई studies में पता चला है कि पूरे साल भर की पढ़ाई एक तरफ और exam से ठीक एक महीने की पढ़ाई एक तरफ होती है मतलब अगर आपने पूरे साल भर अच्छे तरीके से पढ़ाई नहीं भी की है और आप एक्जाम से ठीक एक महीने पहले मन लगा कर पढ़ाई कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं इसलिए एक्जाम से ठीक एक महीने पहले या एक्जाम के समय हमें एकांत में बैठ कर पढ़ाई करनी चाहिए ताकि हम अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस कर सके कई बार देखा जाता है कि स्टुडेंट्स एक्जाम के समय ग्रुप स्टडीज पर ज्यादा फोकस करते हैं लेकिन दोस्तों आप भली बात ही जानते हैं कि जहां पर 3-4 लोग एक साथ रहेंगे वहां पर कुछ ना कुछ डिस्टर्बंस तो जरूर होगा इसलिए एक्जाम के टाइम हमेशा एकांत में बैठ कर पढ़ाई करनी चाहिए अगर आपको ग्रुप स्टडीज करने का शौक है तो आप साल भर अपने दोस्तों के साथ पढ़ाई कर सकते हैं पढ़ाई करते समय ब्रेक लेना दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्जाम के समय जी जान लगा कर पढ़ाई करते हैं और बीच में ब्रेक लेना भूल जाते हैं और ऐसा करने से आप बहुत बड़ी चीज मिस कर सकते हैं और वो है आपकी मेमरी। कई बड़ी बड़ी स्टडीज में सामने आया है कि एक घंटे तक लगातार हेवी मेंटली वर्क करने के बाद हमारा दिमाग बुरी तरह से ठक जाता है। ऐसे में एक घंटे के बाद हमें कम से कम 5-10 मिनट का ब्रेक लेना चाहिए और इसलिए आपने देखा होगा कि स्कूल कॉलेजों में किसी भी टीचर का पीरियड एवरिज एक घंटे का ही होता है क्यूंकि एक घंटे के बाद बच्चे बोर होने लगते हैं तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी जान मत रहे और जिंदगी रही तो आप इससे भी बड़े बड़े एक्जाम पास कर सकते हैं इसलिए खुद का खयाल रखिए मस्त रहिए और मुस्कुराते रहिए मिलते हैं आगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर लव यू ओल